नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों, welcome to D I Y J and K. आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ फोम टेस्टिंग सीरीज़ का नेक्स्ट वीडियो और यह है टेस्ट नंबर फोर। और इस टेस्ट में हम चेक करेंगे chemical guys mister pink को। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि गाड़ी काफ़ी गंदी है, इस पर काफ़ी डस्ट एक्यूमुलेट हो गई हुई है, काफ़ी मड भी अटैच है इसके साथ। तो आज हम इसी गाड़ी को वॉश करेंगे। तो ये मैंने फिफ्टी एम एल जो है chemical guys mister pink जो है उसका सोल्यूशन बना लिया हुआ है। मैंने सोल्यूशन जो है वो रिक्वायर्ड से ज़्यादा कंसनट्रेटेड बनाया हुआ है। फिफ्टी एम एल हमें thirty to fifty M L हमें एक लीटर में डालना था, बट मैंने thirty to fifty M L आधे लीटर में डाला हुआ है। तो चलिए देखते हैं। तो जैसा कि मैं हमेशा करता हूँ, गाड़ी को रिंस कर रहा हूँ मैं यहाँ पे जो लूज़ डस्ट है उसको हटाने के लिए, और इसके बाद मैं गाड़ी के ऊपर फोम जो है वो स्प्रे करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्विक कनेक्टर होने का फ़ायदा, मैंने ये गटर रॉड जो है ये आराम से आसानी से आ, सामने से हटा दी है, कोई भी थ्रेड स्क्रू करने की ज़रूरत नहीं पड़ी मुझे। आ, अब जो है सोल्यूशन जो है आ, वो आ, उसको एक्टिवेट करने के लिए बॉटल को थोड़ा अटैच करने से पहले हिलाइए। आ, एक चीज़ मैं आपको याद दिला दूँ कि बॉटल में पानी जो है आपने गर्म डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे फोम जो है अब मैं स्प्रे करना स्टार्ट हो चुका हूँ। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक्सपेक्टेशन से डिफरेंट है आ, ये प्रोडक्ट। मेरी काफ़ी एक्सपेक्टेशन थी केमिकल गाइज ब्रांड से और मिस्टर पिंक से, बट यहाँ पे जो फोम हमें देखने को मिल रही है आ, वो भी तब जब हमने कंसंट्रेशन से ज़्यादा शैम्पू डाला हुआ है। काफ़ी लूज सी फोम दिख रही है, जैसे ही गाड़ी के ऊपर पड़ रही है आ, वैसे ही फ्लो करना स्टार्ट हो रही है। जैसा कि हमने प्रो क्लियर शैम्पू में देखा था, उसके कंपैरिजन उसके जैसी ही फोम प्रोड्यूस हो रही है। जबकि मैंने एक्सपेक्ट किया था कि इससे हैवी फोम प्रोड्यूस होगी जो गाड़ी के साथ बिल्कुल क्लिंग कर जाएगी, बिल्कुल अटैच कर जाएगी। तो चलिए पूरी गाड़ी को स्प्रे कर लेते हैं और उसके बाद स्टार्ट करते हैं अपना स्टिक टाइमर। तो यहाँ पे पूरी गाड़ी जो है वो मैंने कवर कर दी है फोम्स पे से। तो अब हमारा स्टिक टाइमर जो है वो स्टार्ट हो चुका है और इसमें हम देखेंगे कि गाड़ी के साथ फोम जो है वो कितनी देर तक अटैच रहती है। इस इस पार्ट वीडियो के इस पार्ट को मैंने स्पीड अप किया हुआ है ताकि आपको ज़्यादा वेट ना करना पड़े।
तो दोस्तों जो हमारे पास रीडिंग आई है वो है फोर मिनट सिक्स सेकेंड की। तो हमारे पास आ, कुछ आ, जो शैम्पूज़ थे उनकी रीडिंग इससे ज़्यादा भी आई थी, जैसे कि वेवेक्स की रीडिंग इससे ज़्यादा आई थी और प्रोक्लियर की भी इससे रीडिंग जो है वो ज़्यादा आई थी। तो यहाँ पे भी डिसअपॉइंट किया हुआ है mr pink ने। तो चलिए जब तक मैं गाड़ी को रिंस करूँ, धोऊँ और उसके बाद आपको गाड़ी की क्लीनलीनेस दिखाऊँ, तब तक हम रिज़ल्ट्स जो हैं उसको देख लेते हैं कि क्या रिज़ल्ट्स आए हुए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फोम क्वांटिटी और क्वालिटी में मैंने इसको तीन स्टार दिए हुए हैं क्योंकि अच्छी फोम प्रोड्यूस नहीं हुई थी। इकॉनमी में दो स्टार क्योंकि साठ रुपये का इसका लीटर पड़ता है, वो भी मैंने यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा ही डाली थी क्वांटिटी। और स्टिक टाइम इसका चार मिनट का था तो तीन स्टार ये डिज़र्व करता है। फ्रेगरेंस इसकी बबल गमी टाइप थी तो ठीक है, मैंने तीन स्टार्स दे दिए हैं। और वीडियो इस पार्ट के बाद मैं आपको गाड़ी की क्लीनलीनेस दिखाऊंगा। ये वॉश मैंने टोटली टचलेस किया हुआ है, कोई भी हाथ नहीं लगाया हुआ है, गाड़ी जो है अच्छी तरह से क्लीन हो गई थी। तो इसमें भी मैंने इसको तीन स्टार दिए हुए हैं। तो ओवरऑल हमारे शैम्पू को चौदह स्टार मिलते हैं। ये तो बहुत ही ज़्यादा एवरेज परफॉर्मर रहा, जबकि मैंने एक्सपेक्ट किया था कि ये बीस के अराउंड जाएगा। तो अब आप यहाँ पे देखें कि गाड़ी किस तरीके से कितनी साफ़ हुई है, ठीक है। तो गाड़ी पे शाइन है, शाइन दिखने को मिल रही है, और डस्ट वगैरह जो अटैच थी वो सारी की सारी हट चुकी है और गाड़ी जो है वो अच्छी भली साफ़ हो चुकी है, ठीक है। तो दोस्तों ये था मेरी तरफ से chemical guys mr pink का रिव्यू। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए। Till then good bye.